बाई और बेनों, यहां का विवा जो पहली बार बोल डाल रहा है, वो अपनी आकांग छाओं का उडिसा चाहता है, 21 सदी का उडिसा चाहता है, वो अब सवाल पूछ रहा है, कि आखरी ऐसा क्यों हुआ, कि देश के सबसे समर्द राज में इतनी जादा गरीबी क्यों है, वो युवा जो करीब करीब उसी समय पैदा हुआ था, जब यहां बीजेडी की शरकार पहली बार बनी थी, वो आज जबाब मांग रहा है, वो पूछ रहा है, कि एक पूरी की पूरी पीडी बड़ी हो गई, लेकिन फिर भी हां, पलायन क्यों नहीं रुका, क्यों यहां उद्योग नहीं लगे, सिंचाई की सुविदा क्यों नहीं तयार हुई, वो जानना चाहता है, कि चासी भाईयों की फसल को सुरक्षित रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज क्यों नहीं बड़े, उसके मन में सबाल है, कि ओडिशा के सबसे पुरानी नगरपाली का होने के बावजूद, केंदर पाड़ा, सडक, सीवर, बिजली, पानी, ऐसी मुलभूत समस्याओं के लिए क्यों जूज रहा है, भाईयों बहनों, समस्या प्राथ्विक्ताओं की है, यहां की सरकार की प्राथ्विक्ता में विकास नहीं है, सिरप और सिरप सत्ता है, साल, दर साल, चुनाव होते रहे, आप उन्हें वोट देते रहे, इन लोगोंने मान लिया, कि जवाये चाहे वो कुछ करे या न करे, ओडिशा का विकास हो या न हो, आप तो उन्हें वोट देते ही रहेंगे, साथियों, ओडिशा में इसलिए बडलाव जरूरी है, आपको सिरप सत्ता बदलने के लिए बडलाव करना है, ऐसा नहीं है, आपको एक बहतर विकल्प, अपने बहतर बविश के लिए सोचना है, इसलिए भाजपा को वोट करना है,